तनोस आ देखे जरा किसमे कितना है दम मेरे साथ यहाँ तुम्हारी मौत आ चुकी है हैलो गाइस पैलकुम डिजी में डिनीज तो गाइस आज हम बात करेंगे एविंजर इंफटी वार के बारे में आप सबही जानते हैं कि भारत में ये ऐसा पहली बार हो रहा है कि कोई मुवी थेटर में लगने के बाद दुबारा बापस रिलीज हो रही है और सेम टू सेम बोई मुवी उसमें कोई चेंजस नहीं, कोई अपडेट नहीं ऐसा क्या है जो कि ये दोबारा रिपीट हो रहा है और देन Marvel India में ऐसा पहली बार हो रहा है जी हाँ अभी तो कोई भी Marvel की मुवी दोबारा रिलीज नहीं हुई या फिर कोई भी example ले लो इंडिया की मुवी जैसे वॉलिवुड भी कोई दोबारा ऐस तक ऐसा रिलीज नहीं ह ये जब भी कोई इनका अच्छा काम होता है या इनकी कोई मुवी सुपर हिट जाती है तो ये पुरानी मुवी सिर्फ फैंस के लिए दोबारा से थिएटर में रिलीज करते हैं इसलिए क्योंकि वो फैंस के लिए होता है सिर्फ only फैंस कोई profit कमाना का जरिया नहीं होता profit सि जो कि फैंटर में कुछ percent उनके लिए चला जाता इस टूडियो में बड़ उनके इसके लिए ऐसा कुछ नहीं करते हैं ये सिर्फ फैंस के लिए करते हैं जिससे कि वो अपना celebration यानि कि 10 साल या एनी वर्शनल या gold, silver जो भी वो celebrate करना चाते हैं वो fans के लिए करते हैं कि हाँ यार, Harry Potter की सीरीज को देख लो, Harry Potter दोबारा लगी थी, Jurassic World को देख लो, दोबारा थेयाटर में लगी थी, पर इंडिया में Avengers Infinity War 2 October को दोबारा लग रही है और शायद Marvel इंडिया में कुछ खबरी तो होगी, 100% और मुझे लगता कि Marvel इंडिया में कुई ना कुई तो ऐसी बात होगी, जिससे कि इस movie को दोबारा रिलीज करा जा रहा है, सिर्फ किसी लिए कुई तो बात होगी 100%, तो इसका reason से हमें बात में पता चले, बट फाइनली आप लोगों के लिए Avengers Infinity War 2 October को दोबारा रिलीज हो रही है, इसका reason पता चलते ही मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, औ और देन गाइस, आज के लिए बस इतने हैं, अगर आपको यवीडी पसंद आए तो प्लिए लाइक कमें शेयर करो, जो बंद इस वीडी को नहीं देगा, या दो उस पर Iron Man के हाथ मारो, या पैर मारो, सब्सक्रेब करो, बाबाई, जारो